हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम बात करेंगे fineotex chemical limited इस कंपनी के बारे में। इसके अंदर जो हमें आज 10% की बड़ी गिरावट देखने को मिली है, तो उसके पीछे के जो रीज़न है वो तो यहाँ पर हम कवर करने ही वाले हैं। बट सबसे बड़ी बात आती है हर किसी निवेशक के माइंड में, बड़ी गिरावट के बाद में क्या और गिरावट होगी क्या, और उसके बाद में ये भी सवाल आता है कि हमारा जो प्रॉफिट है या जो अभी लॉस है वो और बढ़ेगा क्या। तो किस लेवल को यहाँ पर हमने इसके लिए कंसीडर करना चाहिए कि हाँ ये लेवल तक ये स्टॉक अच्छा बना रहेगा या इसके अंदर कहाँ तक हमें करेक्शन देखने को मिल सकते हैं, ये भी यहाँ पर थोड़ा अंडरस्टैंडिंग कर कर चलेंगे। और देखिए, जो निवेशक खरीद कर बैठे हैं उन सभी को पता चलना चाहिए कि उस कंपनी के फंडामेंटल कैसे हैं। बार-बार हम जो चीज़ें कवर करते हैं वो इसलिए कि आपको पता चले। देखिए, सभी जो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट्स होते हैं वो माइंडसेट के ऊपर भी डिपेंड रहते हैं, क्योंकि अगर आप उस कंपनी के बारे में कुछ जानकारी नहीं रखते हो तो आपका पैसा बनेगा भी नहीं, बिल्कुल नहीं बनेगा, क्योंकि आपको पता ही नहीं ना कि आप यहाँ पर उसको क्यों खरीदे हो, उसके अंदर क्या है, वो कंपनी क्यों आगे बिजनेस कर कर दिखा सकती है। कुछ ऐसे पॉइंट्स या कुछ ऐसे अपडेट्स कंपनी के अंदर के जो हमें पता होने चाहिए वो भी कवर यहाँ पर हम करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। किसी को भी यहाँ पर बाइंग सेलिंग का रिकमेंडेशन नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आप यहाँ पर पूरी तरीके से आप जिस कंपनी में निवेश किए हो उसके अपडेट्स और उसके अंदर के यहाँ पर बेनिफिट समझ सके, इसलिए यहाँ पर हम डिस्कस कर रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब यहाँ पर कर लेना। यहाँ पर हम सभी जैसे कि जानते हैं कि आज 9 से 10% का करेक्शन हम सभी को दिखाई दिया। और देखिए, स्टॉक मार्केट में के जितने भी यहाँ पर स्टॉक्स हैं या कंपनीज हैं वो एक झुंड में चलते हैं। जैसे कि IT एक यहाँ पर झुंड में चलने वाला सेक्टर है, pharma, auto industry, chemical industries, ऐसे सभी जो केमिकल या सभी जो भी यहाँ पर इंडस्ट्रीज है वो एक साथ चलते हैं। अभी यहाँ पर इस स्टॉक के अंदर करेक्शन आया क्यों? क्योंकि ये स्मॉल कैप का स्टॉक है और ख़ास कर कर मार्केट में आज जो प्रेशराइज देखने को मिले हमें वो सभी के सभी स्मॉल कैप और मिड कैप के स्टॉक थे, और ये भी स्टॉक स्मॉल कैप का था तो इसके अंदर भी धड़ाधड़ गिरावट हमें देखने को मिली है। तो अभी आप यहाँ पर देखेंगे तो और एक बड़ी बात क्या है कि इस स्टॉक ने जो कमबैक हमें कर कर दिखाया लगभग 30 से 40% का, वो अभी यहाँ पर अच्छा खासा कमबैक रहा।
और ये कमबैक के बाद में सडनली जो अभी गिरावट है वह हमें ढाई सौ रुपये के लेवल तक ज़रूर देखने को मिल सकती है अगर मार्केट प्रेशराइज रहा तो। और भी ज़्यादा प्रेशर क्रिएट हुआ तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये फिर से और ज़्यादा करेक्शन दिखा सकता है। और देखिए, ये एक आपको बात माइंड में रखकर चलनी चाहिए। मैं आपको ऐसा नहीं कि सिर्फ बातें बता रहा हूँ, ये बिल्कुल नहीं है। आप यहाँ पर ये माइंडसेट बनाकर ही रखिए कि स्मॉल कैप में आप जब निवेश करते हो तब 30 से 40 परसेंट से ज़्यादा का लॉस भी आपको यहाँ पर पोर्टफोलियो में देखने को मिल सकता है। कंपनी ख़त्म नहीं होती है, करेक्शन उनके अंदर वैसे होते हैं, जैसे तेज़ी हम एक्सपेक्ट करते हैं वैसे ही हमें यहाँ पर गिरावटें भी देखने को मिलती है। और आप यहाँ पर लॉन्ग टर्म का अगर चार्ट पैटर्न देखो इस कंपनी का तो आपको पता भी चलेगा। जैसे कि ये फिनोटेक्स केमिकल का जो शेयर है 2018 में कितने पर चलता था, यहाँ पर नब्बे रुपये पर, और वहाँ से गिरकर आ गया कितना, देखिए लगभग 73% करेक्ट हुआ था ये स्टॉक 2000 यहाँ पर 20 में, 2020 में देखिए 2017 से लगातार करेक्शन कर कर ये 60-70% तक करेक्ट हो सकता है। ये आपको पता होना चाहिए। बोल तो स्टॉक के अंदर की गिरावट है, ये गिरावट देख ली, उसके बाद में तेज़ी देख लेना। तेज़ी कितनी है ये देखिए, कितना 2000 या 2200 परसेंट रिटर्न, बाईस सौ परसेंट not a joke, बहुत बड़ी वेल्थ जनरेट होती है। आप देख रहे हैं ना कि जो शेयर पंद्रह रुपए का था, पंद्रह रुपए से ये स्टॉक चार सौ का होता है, तो वेल्थ जनरेट की या नहीं की आप देख सकते हैं। ये तो चीज़ें पता होनी चाहिए एक्चुअली क्या कंपनी में हम सभी को देखना चाहिए, वो आपको यहाँ पर मैं आज अंडरस्टैंडिंग कराना चाहता हूँ। मैंने अब तक बहुत बार कंपनी के बारे में बिजनेस वगैरह तो डिस्कस किया, इसमें कोई डाउट नहीं है, बट थोड़ा हमें यहाँ पर कंपनी के बारे में भी बहुत सी चीज़ें पता होनी चाहिए। अभी यहाँ पर जैसे कि सभी के माइंड में आता है कि बहुत से ऐसे स्मॉल कैप के स्टॉक्स हैं जो फंडामेंटली स्ट्रांग नहीं है बट उन्होंने परफॉर्म किया, तो वैसा ही क्या फिनोटेक्स केमिकल का शेयर है क्या? तो चलिए मैं आपको वो भी बता देता हूँ। एक्चुअली अगर आप लॉन्ग टर्म के निवेशक हैं तो आपको कम से कम पाँच सालों का ट्रैक रिकॉर्ड कंपनी का देखना चाहिए। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। नेट प्रॉफिट अगर देखेंगे तो कंपनी का 14 करोड़ से फिर 45, 14, 14 करोड़ से यहाँ पर 45 करोड़ हो गया, और बाद में से देखिए 57 करोड़ हो गया, फिर 90, फिर यहाँ पर देखिए 95, यानी कि जो इम्प्रूवमेंट है प्रॉफिट में कंटिन्यूटी आपको दिखाई देगी। और आप चाहे तो इसका ईपीएस भी देख सकते हैं, 1.1 एट से थ्री पॉइंट एट फाइव, फिर फोर पॉइंट नाइन एट, फिर सेवन पॉइंट नाइन सेवन ऐसा। तो कंपनी में जो वैल्यू है वो दिखाई देती है। और ऐसी बात नहीं दोस्तों कि कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट ठीक नहीं है, कंपनी के फ्लैट रिजल्ट ज़रूर है, बट ऐसा नहीं कि कंपनी डायरेक्टली निगेटिव में चले गई। आप अभी भी इसके रिजल्ट देख सकते हैं, ये क्वार्टरली बेसिस पर रिजल्ट है। और इसकी सेल्स भी आप यहाँ पर ऑब्जर्व करेंगे तो आपको यहाँ पर भी पता चलेगा कि कंपनी के सेल्स ये देखिए सितंबर, दिसंबर, मार्च, ये जून के क्वार्टर के रिजल्ट है। तो ये जो डिफरेंट है देखिए सेल्स का वो कितना है 138 से यहाँ पर 132। तो ये लगभग कितने करोड़ का यहाँ पर सेल्स में हमें जो डिफरेंट देखने को मिलता है वो 6 करोड़ का। बट ऐसा नहीं कि निगेटिव कंपनी चले गई। और सबसे अच्छी बात क्या है, कंपनी पर एक रुपए का कर्जा नहीं है। और बढ़िया बात है कि कंपनी में बड़े निवेशक भी हैं और प्रमोटर भी कॉन्फिडेंस है, क्योंकि लगातार उन्होंने पिछले कुछ क्वार्टर्स के अंदर अपना स्टेक बढ़ाया भी है। और बड़े निवेशक की बात करें तो डीआईएस है, थोड़ा बहुत एफआईएस है, ऐसी शेयर होल्डिंग भी है। और सबसे अच्छी बात क्या है तो वो है कंपनी का यहाँ पर वैल्यूएशन। एक सबसे बेनिफिशियल पॉइंट है इसका पी रेशो 36 का है। और उसी के साथ बुक वैल्यू भी ऐसा नहीं दोस्तों कि पूरा आसमान छू रहा है, आप देख सकते हैं 31 का है। और एक बड़ी बात हमें यहाँ पर देखनी चाहिए जो यहाँ पर मैंडेटरी होती है वो है देखिए रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड। ये सभी चीज़ें कितने अच्छे परफॉर्मेंस में हैं। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें तो वो है 37 का और रिटर्न ऑन इक्विटी है 28 का, यानी कंपनी के लिए जो सूटेबल यहाँ पर एबिलिटीज़ है वो है। और इनकॉर्पोरेट कंपनी हुई थी देखिए 1979 से, यानी पुरानी जर्नी इसके पास अवेलेबल है। और इसके पास जो बिजनेसेस है वो भी यहाँ पर ऐसे नहीं कि आउट परफॉर्म नहीं है। वाटर ट्रीटमेंट का business, construction, fertiliser, leather, paint industry, और ये कंपनी जो लीडिंग परफॉर्मेंस रखती है वो खास कर कर टेक्सटाइल के बिजनेसेस में। आप सभी को ये पढ़ने को और देखने को मिलेगा ही। एंड इसके जो प्रोडक्ट है वो भी कोई कम नहीं है, 400 यहाँ पर 70 से ज़्यादा है। और एक बड़ी बात देखिए यहाँ पर हमें ये भी देखना चाहिए कि एक बड़े निवेशक ने यानी आशीष कचोलिया जी ने भी निवेश किया है। ऐसा नहीं कि उन्होंने निवेश किया है बोलकर हमें करना ही चाहिए, ये बात नहीं। बात यह आती है कि उन्होंने क्यों निवेश किया, ये समझना ज़रूरी है। और किया तो किया, देखिए एक बार नहीं, उन्होंने लगातार स्टेक खरीदा भी है। आप देख सकते हो 1.93 से फिर 2.64 और बाद में से देखिए वही स्टेक बढ़कर 2.82 हो गया और फिर वो बढ़कर 2.83 हो गया। ये 2 पॉइंट के बाद में चेंजेस, 1 पॉइंट के बाद में चेंजेस, आपको लगता होगा कि ये चेंज बहुत ही माइनर है, बट उसके अंदर बहुत ज़्यादा पैसा लगाना पड़ता है। आप आज भी देखेंगे तो आशीष कचोलिया जी ने फिनोटेक्स केमिकल लिमिटेड के अंदर यहाँ पर जो खरीदारी की है वो लगभग 69.25 करोड़ के यहाँ पर उन्होंने शेयर खरीदे हैं। इतना बड़ा अमाउंट कोई भी ऐसे ही इन्वेस्ट नहीं कर देता है। और अब तक इस कंपनी में ये भी बात याद रखिए, बोनस भी नहीं हुआ और स्प्लिट भी नहीं हुआ, यानी जो इसके नंबर ऑफ शेयर है वो भी यहाँ पर आप ऑब्जर्व कर सकते हैं, जिससे आपको पता चलेगा कि इसके अंदर जो तेज़ी बनने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं और गिरावट भी। क्यों? क्योंकि थोड़े बहुत भी शेयर बेचे गए तो वो स्टॉक करेक्ट हो जाता है, क्योंकि नंबर ऑफ शेयर की क्वांटिटी कितनी दी गई इसकी सिर्फ और सिर्फ 11.07 करोड़। तो जैसे ही कोई बाइंग कर लेता है वो तेज़ी में आ जाता है शेयर, और सेलिंग होती है तो यहाँ पर गिरावट में देखने को मिलता है। तो आप समझ रहे हैं क्या क्या चीज़ें हैं। और कंपनी 4 स्टार वाला परफॉर्मेंस रखती है, जिसके अंदर ओनरशिप, वैल्यूएशन और इफिशिएंसी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस की वो काफ़ी ब्राइट है। देखिए यूटिलाइजेशन कंपनी के एसेट का अच्छा है और कंपनी के पास सस्टेनेबल हिस्ट्री रही है कंपनी की जो ग्रोथ कर कर दिखाने की। तो I hope आप समझ रहे हैं क्या क्या है। और इसका जो 50 का हाई है फिनोटेक्स केमिकल का 409 का, और जो लो है वो है देखिए 203 रुपये का। इसलिए कह रहा हूँ कि 250 के करीब आपको देखने को मिले, 250 का लेवल क्रॉस ओवर हुआ तो एक्सपेक्टेशन ज़्यादा आपको करेक्शन के देखने को मिल सकते हैं। सभी डिसीजंस आप अपने यहाँ पर सोच समझ कर लीजिए। मेरा काम था आपके लिए डिटेल प्रोवाइड करना, वो मैंने प्रोवाइड किया। I hope दोस्तों आप अपने डिसीजन ले पाएंगे। Thank you.